नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल Educational Gallery में। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम, जैसा कि आप देख रहे हैं आर्टिकल, आज के पेपर में आर्टिकल था, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आपके एग्जाम के लिए। आपका जो BPSC assistant public sanitary waste management officer का एग्जाम है दोस्तों, उसमें कहीं ना कहीं ये आपका काम करेगा। paper two, paper two में या पेपर वन में भी जीएस में पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन। देखिए sewage treatment plant, आप जानते हैं कि paper two मेनली बेस्ड है किस पे, solid and liquid waste management पे बेस्ड है। और solid liquid waste management में आप देखेंगे कि maximum portion liquid waste management का है, वहाँ सारा काम कहाँ sewage treatment plant में होता है। तो उसी से रिलेटेड एक आर्टिकल छपा हुआ है, जरूर कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में काम करेगा। ये भी पूछ सकता है कि बिहार में कहाँ कहाँ पर sewage treatment plant है, है तो कितने हैं, कौन वर्किंग है, कौन नॉन वर्किंग है, कितने पे काम चल रहा है, ये वगैरह वगैरह कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपको ज़रूर इससे मतलब आइडेंटिफाई होना चाहिए, रूबरू होना चाहिए। स्टार्ट करते हैं दोस्तों, आगे पढ़ते हैं, धीरे धीरे आपको पता भी चलेगा। देखिए आज का आर्टिकल है ये, नमामि गंगे परियोजना के तहत। नमामि गंगे परियोजना, ये परियोजना भी आपको ध्यान रखना है। नमामि गंगे परियोजना, Ganga action plan, Ganga action plan के बारे में हमने पहले भी बात किया था। 1985 में गंगा एक्शन प्लान, गंगा को साफ करने का एक प्लान आया था। उसी सब के अकॉर्डिंग, उसी सब का मतलब काम पूरा करने के लिए ये sewage treatment plant वगैरह खोला जा रहा है कि ताकि जो भी पानी जो है हमारे शहर का पानी, सीवेज का पानी, डायरेक्ट उसको नदी नाला, नदी में नहीं छोड़ा जाए, उसको साफ करके ही उसमें छोड़ा जाए। ये तो जानते हैं आजकल सारा नदी पॉल्यूट है, यमुना का तो हाल विचित्र है, ठीक है, यमुना को नाला भी बोला जाता है, इतना गंदगी हो गया है, तो इसीलिए sewage treatment plant की एस्टेब्लिश किया गया है। देखिए नमामि गंगा, गंगा, गंगे परियोजना के तहत इसी वर्ष अक्टूबर में पटना की आधी से अधिक आबादी को बड़ी सौगात मिलने वाली है। मतलब जो भी मैक्सिमम पॉपुलेटेड जो है पटना का, वहाँ पर ये sewage treatment plant वर्क करने वाला है। गंगा का पानी साफ होना शुरू हो जाएगा, गंगा का पानी साफ किया जाएगा। गंगा घाटों के किनारे छठ पूजा स्वच्छ जल के साथ वर्ती कर पाएँगे। मतलब अभी तक तो जानते हैं कि पानी को ऐसे ही छोड़ दिया जाता था, हल्का फुल्का ट्रीट किया जाता था, अच्छे से नहीं ट्रीट किया जाता था। तो जो भी छठ वगैरह करते थे या गंगा घाट कभी आप आए भी होंगे तो देखे होंगे एकदम बहुत ज़्यादा गंदगी है। पटना में गंगा जल में प्रदूषण का मुख्य कारण बिना ट्रीटमेंट का सीवेज है। ऑब्वियसली सीवेज को ऐसे ही छोड़ देगा तो गंगा गंदा होगा ही। तीन महीने बाद गंगा और पुनपुन नदी के शहर, पुनपुन नदी में शहर का सीवेज बिना ट्रीटमेंट के नहीं डाला जाएगा। तीन महीने के बाद, अब से तीन महीने के बाद, देखिए बहुत जल्दी काम हो रहा है। और अपना एग्जाम जो है आपका ये वाला BPSC assistant public sanitary you know उसकी जनवरी में ही फॉर्म फिल हुआ था। अगर सारा प्रक्रिया देखे भी तो मार्च, मार्च के फर्स्ट वीक में कंप्लीट हो चुका था, लेकिन फिर भी अभी छः, छः महीना हो चुका है, जून आ चुका है, अभी तक इसका कोई नोटिफिकेशन नहीं आया कि एग्जाम कब होगा। तो दो से तीन महीना में देखिए आप इतना विलम्ब भी नहीं करेगा, दो से तीन महीना में एग्जाम होने के चांसेस है, तब तक ये भी काम करने लगेगा।
बुडको द्वारा जारी चार sewage treatment plant के लिए तैयार किए जाए, बुडको द्वारा बुडको द्वारा चार sewage treatment plant के लिए तैयार किए जा रहे नेटवर्क का नाइन्टी फीसदी काम पूरा हो चुका है। कि कौन तैयार कर रहा है तो बुडको, बुडको ध्यान रखेंगे, नाइन्टी फीसदी काम इसका पूरा हो चुका है। करीब उनसठ किलोमीटर, फिफ्टी नाइन किलोमीटर हिस्सा शेष रह गया है, जिसे अक्टूबर तक पूरा करने का लक्ष्य है। मतलब अक्टूबर तक पूरा, जो भी टेन परसेंट काम बचा हुआ अक्टूबर तक पूरा कर लिया जाएगा। जिन चारों एसटीपी का नेटवर्क को पूरा होने वाला है उनमें पहाड़ी, जहाँ जहाँ मतलब काम बाकी है, पहाड़ी, करमलीचक, बेऊर और सैदपुर शामिल हैं। बेऊर एसटीपी का नेटवर्क एक सौ अट्ठावन किलोमीटर है। ये होने इतना तो नहीं पूछेगा कि किसका नेटवर्क कितना है, लेकिन आप ध्यान रखें कि वो जगह का नाम। बेऊर का है एक सौ अट्ठासी, वन फिफ्टी एट किलोमीटर, जिसका काम पूरा हो चुका है। बेऊर का काम पूरा हो चुका है। देखिए वहीं करमलीचक एसटीपी का 96 में से 91 किलोमीटर का काम पूरा हो चुका है। करमलीचक का है 96 किलोमीटर का, जिसमें 91 पूरा हो चुका है। सैदपुर एसटीपी को एक सौ बासठ किलोमीटर नेटवर्क है, जिसमें 117 किलोमीटर को घरों के सीवेज पाइपलाइन से जोड़ दिया गया है। पहाड़ी एसटीपी की दो जोन में बांटा गया है। पहाड़ी जोन चार में बिरानवे किलोमीटर का काम पूरा कर लिया गया है। वहीं पहाड़ी जोन पाँच में 104 किलोमीटर में पंचानवे किलोमीटर का काम पूरा हो गया है। treatment plant के लिए शहर के छः जोन में बांट, शहर को छः जोन में बांटा गया है। ये ध्यान रखें कि पटना शहर को छः जोन में बांटा गया है इस sewage treatment plant के लिए। दीघा और कंकड़बाग में अभी लगेगा टाइम, दीघा और कंकड़बाग वाले एरिया में भी टाइम लगेगा। दीघा और कंकड़बाग sewage treatment plant का और उसका नेटवर्क का काम अभी पूरा होना हमें अभी समय लगेगा। दीघा एसटीपी का नेटवर्क सबसे बड़ा है, देखिए ये ध्यान रखेंगे सबसे बड़ा नेटवर्क किसका है तो दीघा का है 303 किलोमीटर का। इसमें से अभी तक 70 किलोमीटर दूरी ही नेटवर्क का काम हुआ है। वहीं कंकड़बाग एसटीपी नेटवर्क डेढ़ सौ किलोमीटर का है, जिसमें से 35 किलोमीटर काम पूरा हो चुका है। इन दोनों एसटीपी का काम, इन दोनों एसटीपी का काम पूरा होने में अभी दो साल का अतिरिक्त समय लग सकता है। पटना में एसटीपी नेटवर्क दस सौ पैंसठ किलोमीटर में बिछाना है। टोटल पटना में कितना एसटीपी बिछाना है तो दस सौ पैंसठ किलोमीटर में बिछाना है, जिसमें अभी तक छः सौ अट्ठावन किलोमीटर का दूरी में सीवेज ट्रीटमेंट को घरों से जोड़ा गया, जिसमें सिक्स फिफ्टी एट को जोड़ा जा चुका है। देखिए छः sewage treatment plant जो है पटना में कौन कौन है, देखिए उसकी स्थिति। सैदपुर है, पहाड़ी है, करमलीचक है, बेऊर है, दीघा है, कंकड़बाग है। ये छः ध्यान रखें दोस्तों, छः sewage treatment plant जो पटना में है, ये छः का नाम ध्यान रखें। सैदपुर, पहाड़ी, करमलीचक, बेऊर, दीघा, कंकड़बाग। इसको लिख लें आप अच्छे से। हो सकता है कि छः में से पूछ दे, चार दे दे और पूछे कि, या छः दे दे पूछे कि इसमें से कौन है कौन नहीं है, अलग अलग अपना नीचे ऊपर करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है इधर उधर करके। तो आप ध्यान रखें, सैदपुर में है, पहाड़ी में है, करमलीचक में है, बेऊर में है, दीघा में है, कंकड़बाग में है। किसका कितना काम पूरा हुआ है सो सब नहीं पूछेगा। अमूमन अक्टूबर तक पूरा हो जाएगा तो तब तक सब कंप्लीट हो जाएगा। जिसमें दीघा का सबसे ज़्यादा है, ध्यान ध्यान रखें, दीघा सबसे लंबा है, 303 किलोमीटर कुल नेटवर्क है, जिसमें 70 काम पूरा हो चुका है। ठीक है, आप यहाँ भी देखें तो कुल है, दीघा का ही सबसे ज़्यादा है।
कुल नेटवर्क किलोमीटर में पूरा क्षमता एमएलडी में है। क्षमता जो इसका एमएलडी, आप जानते हैं एमएलडी मतलब मिनिमल लिक्विड डिस्चार्ज। एमएलडी का फुल फॉर्म क्या होता है? Minimal liquid discharge. देखिए धर्मेंद्र सिंह जो है प्रवक्ता है, प्रबंध निदेशक बुडको, ये क्या कहें कि मई महीने तक, मई महीने तक जितना नेटवर्क पूर्ण रूप से तैयार हो चुका है, जिसके जरिए घरों का सीवेज एसटीपी तक पहुंचने का काम शुरू कर दिया जाएगा। उदाहरण के तौर पर सैदपुर, मछुआ टोली, फ्रेजर रोड जैसे मुख्य ब्रांच का काम पूरा हो गया है, वहां का सीवेज एसटीपी तक पहुंचाया जाएगा। पहाड़ी एसटीपी के तहत रेलवे लाइन के दक्षिण का हिस्सा पूरी तरह तैयार है, वहीं रेलवे लाइन के उत्तर में कुछ काम बाकी है। बीच में, बीच बीच में नेटवर्क को जोड़ने का काम अभी बचा हुआ है, उसे अक्टूबर तक पूरा कर लिया जाएगा। अक्टूबर महीने तक चारों एसटीपी का सभी नेटवर्क पूरी तरह से काम करना शुरू कर देंगे। मतलब अक्टूबर तक जितना भी एसटीपी है अपने यहाँ पटना में सब पूरा हो जाएगा। दीघा कंकड़बाग को छोड़ के उसमें दो साल का टाइम लगेगा, ये ध्यान रखें। ये चारों जो है बेऊर, करमलीचक, सैदपुर, पहाड़ी, ये चारों मतलब अक्टूबर तक चालू हो जाएगा। तो यहाँ मतलब मेन इशू यही था कि आप कम से कम ये जाने कि बिहार में कहाँ कहाँ sewage treatment plant है, उसमें पटना में कहाँ कहाँ पर है, ये ध्यान रखें। ओके, ठीक है दोस्तों, paper 2 से रिलेटेड या पेपर 1 से रिलेटेड बहुत सारा आर्टिकल जो है कंटेंट हमने अपने यूट्यूब चैनल पर दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं, वहाँ मिल जाएगा आपको। और तैयारी करते रहें, लगे रहें हमेशा, एग्जाम जब भी आए आप मतलब फुल्ली प्रिपेयर्ड रहें। इस मतलब फेराक में नहीं रहे कि यही पता कर रहे हैं कि एग्जाम कब होगा, एग्जाम होने से एक महीना हम पहले स्टार्ट करेंगे या एग्जाम डेट आएगा तब हम पढ़ेंगे, इस चीज़ के जुगाड़ में मत रहें। आप हल्का फुल्का डेली पढ़ते रहे, कुछ ना कुछ डेली पढ़ते रहें। जब ये डेट आएगा अच्छे से और पढ़ाई स्टार्ट कर दिए, लेकिन डेली कुछ ना कुछ पढ़ते रहें। ओके दोस्तों, अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।